नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। आज के दौर में अगर भारतीय टीम में सबसे, मैं तो कहता हूं भारतीय नहीं बल्कि दुनिया में अगर सबसे महान खिलाड़ियों की लिस्ट को आप बनाएंगे तो विराट कोहली का नाम उसमें टॉप फाइव खिलाड़ियों में जरूर आएगा और भारतीय खिलाड़ियों में टॉप लिस्ट में विराट कोहली होंगे, क्योंकि सचिन तेंदुलकर से बाद में सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले खिलाड़ी, रन बनाने वाले खिलाड़ी, लगातार मैचेस जिताने वाले खिलाड़ी, बड़े मौकों पर प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी आज के दौर में विराट कोहली हैं। लेकिन एक वक्त वो भी था जब विराट कोहली को बाहर निकालने की साजिश रची जा रही थी, विराट कोहली को बाहर निकालने का संदेश आ गया था, विराट कोहली को बाहर निकालने का आदेश आ गया था, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी सेलेक्टर्स से विराट कोहली के लिए लड़ गए थे और कहा था कि ये मेरा सबसे बड़ा मैच विनर खिलाड़ी है, अगर आप इसको बाहर निकालोगे तो मेरा भी टिकट करवा दीजिए, मैं भी टीम से बाहर चला जाऊंगा। अब पूरा मैटर क्या है, चलिए आप लोगों को दिलचस्प किस्सा बताता हूं कि विराट कोहली को लेकर जब महेंद्र सिंह धोनी सेलेक्टर्स से लड़ गए थे और कह दिया था कि विराट बाहर नहीं जाएंगे, अगर विराट को बाहर भेजोगे तो मुझे भी बाहर भेज दीजिए। दरअसल ये उस दौर की बात है जब महेंद्र सिंह धोनी टीम इंडिया के कप्तान हुआ करते थे। विराट कोहली का बुरा दौर उस वक्त चल रहा था, विराट कोहली के बल्ले से रन निकल नहीं रहे थे और दो हज़ार बारह में जब पाकिस्तान भारत आई थी, ये उस दौरान की बात है, भारतीय टीम के साथ पाकिस्तान के विकेटकीपर बल्लेबाज कामरान अकमल डिनर कर रहे थे। पाकिस्तान के खिलाड़ी जो थे वो भारतीय टीम के साथ बैठे थे। वहां पर कामरान अकमल ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है उस दौरान का, जब विराट कोहली को बाहर निकालने की बात की गई थी। अब पूरा आप कामरान अकमल का बयान सुनिएगा, कामरान अकमल ने क्या कहा है विराट कोहली को लेकर, क्योंकि आज विराट कोहली सबसे बड़े खिलाड़ी हैं। देखिए विराट कोहली को लेकर क्या कहा अकमल ने। कहा कि मैं दो हज़ार तेरह में एमएस धोनी के साथ डिनर कर रहा था, शोएब मलिक, युवराज सिंह और सुरेश रैना भी वहां पर मौजूद थे। कोहली इसी तरीके के फेज से उस वक्त गुजर रहे थे। तभी भारतीय टीम के मैनेजर टीम धोनी के पास आए और उन्होंने कोहली को आखिरी वनडे से ड्रॉप करने की बात कही। ये अकमल का कहना है। उसके बाद में अकमल ने एक और बड़ी बात कही। अकमल ने कहा कि धोनी ने जवाब देते हुए कहा कि मैं छह महीने से घर नहीं गया। ये विराट कोहली को बाहर निकालने की बात के बाद की बात है कि मैं छह महीने से घर नहीं गया, क्यों आप मेरा भी टिकट विराट कोहली के साथ क्यों ना बुक करवा दें। फिर मैनेजर ने धोनी से कहा कि आप जिसे चाहें उसे खिला लीजिए। धोनी का यह जवाब सुनकर अकमल पूरी तरीके से चौंक गए थे। उमर ने आगे कहा, बताया कि धोनी ने उनसे कहा कि विराट हमारा बेस्ट बल्लेबाज है, अगर वो तीन चार मैचों में फेल हो जाता है तो हम उसे ड्रॉप क्यों कर दें। यह महेंद्र सिंह धोनी का बयान था विराट कोहली को लेकर। तो जाहिर तौर पर इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि विराट कोहली जो उस वक्त अपने करियर की शुरुआत में थे, बुरे दौर से गुजर रहे थे। अगर महेंद्र सिंह धोनी उनका वहां साथ ना देते, उनका सपोर्ट ना करते, अगर महेंद्र सिंह धोनी विराट कोहली को उस वक्त निकाल देते तो आज हमें ये विराट कोहली नजर नहीं आता। हो सकता है कि आज विराट कोहली इतने बड़े कारनामे ना करते, इतने शतक ना लगा पाते, इतने रन ना बना पाते, क्योंकि एक बार ड्रॉप होने के बाद हो सकता है कि विराट कोहली को फिर दूसरा मौका बहुत मुश्किल से मिलता। लेकिन धोनी जानते थे, धोनी विराट की काबिलियत को पहचानते थे, धोनी को यह पता था कि यह लड़का आने वाले टाइम में बहुत बड़ा कारनामा करेगा। और उसके बाद में महेंद्र सिंह धोनी जब टीम इंडिया से गए तो विराट कोहली को कप्तान बनाकर गए, तो धोनी को विराट कोहली की काबिलियत का अंदाजा उस वक्त था। 2013 की बात है जब विराट कोहली का अपने करियर की शुरुआत करे, तो जाहिर तौर पर महेंद्र सिंह धोनी का वो एक फैसला विराट कोहली के करियर के लिहाज से संजीवनी की तरह रहा। तो आपका इस खबर पर क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि आज जब टीम इंडिया वर्ल्ड कप जीत चुकी है तो विराट कोहली का फाइनल मुकाबले में एक बहुत बड़ा किरदार था और उस किरदार को याद करते हुए उमर अकमल ने यह किस्सा बताया है जो 2013 का था। आपका इस किस्से को लेकर क्या कहना है कमेंट करके बताइएगा। विराट के करियर को आप किस तरीके से देखते हैं यह बताइएगा, और धोनी की समझ को आपने कैसे देखा यह भी बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.